नमस्कार, मांसी मांजरेकर, इंटिरे डिजाइनेर और आप सभीजन देख रहे एसी इंटिरेश चानल कल से दीपावली का क्योहार चालू हो रहा है तो इसलिए आप सबको दीपावली की बहुत बहुत शुपकामना है और यह दिवाली आपको बहुत ही लावदायक हो और आपके साथ आपको ढहरों खुशिया लेकर आये दीपावले आपका आज का एपिसोड बनाने के बारे में मैं सोच रही थी की आपके साथ कौनसी यी चीज मैं शेयर करो। जो के आपको ये दीवाली के साथ उसका कुछ बेनिफित हो जाए। ये सोच ने की टाइन अमेन धिमाग ने चीज रही थी कि दिवालि यानि क्या। दिवाली यानि इस फेस्टिवल ओफ लाइट यानि लाइट के लिए हमारे घर में नॉर्मली हम लोग सब लोग दिवाली में अपने घर के बाहर लाइट लगाते हैं दिया लगाते हैं और आकशकंदी लगाते हैं तो तीनों चीजों में चीजों के बारे में आज हम देखें सरूर कीजे Normally हमारे घर के Living Room के बाहर कोई-कोई फ्लाट के लिए balcony होती है किसी फ्लाट को balcony नहीं होती है अगर balcony है या नहीं है तो भी आपको यहाँ पे देखने है कि आपको दिवाली में जो आकाशकंदी लगाने उसके लिए वहाँ पे लाइट के आरेजमेंट है या नहीं है Normally जहाँ पे बालकनी नहीं होते है वहाँ पे सिफ विंडो है तो उसके बाहर लाइट के आरेजमेंट नहीं होते है तो आपको एक बाद चेक करना है कि दिवाली में आपको यह लगाने अके लिए वहाँ पर कुछ arrangement है या नहीं है जैसे कि living room में अगर balcony है तो आपके balcony में आप slab में वहाँ पर J hook लगाए ताकि आप lighting के जबी वहाँ पर lighting के तोड़ने लगाएंगे आप उसके उपर लगा सकते हैं अगर नहीं है तो जैसे मैंना भी बुता कि balcony नहीं है तो आपकी जो window है उस के उपर आपको एक slab दिखेगा उस लाप के ऊपर आप छोटे-छोटे J hook लगाए एक एक या डेडेट फूट के डिस्टंस के उपर तो उसके बज़े से आपके जो लाइटिंग के तोडने है वहाँ पर उसको इसी तरह से लटका सकते है यानि आपको एजी लिए इसके लि पर उसके साथ ही जैसे आपको लाइटिंग के तोरन लगाने है तो उसके लिए एक स्विच और सॉकेट का प्रोविजन वहाँ पर है या नहीं है जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया कि बालकनी नहीं है तो नॉर्मली वहाँ पर यह दोनों भी चीज़े नहीं हो सकती है त उसका फाइदा जरूर होगा तो यह दोनों चीज़े रहेगी तो आप आपके दिवाली में आकाशकंदिल और आपकी जो लाइटिंग की तोरन है ओ भी लगा सकते हैं आकाशकंदिल और लाइट लगने के बाद आता है दिया यह जैसे कि पहले भी मता मैंने आपको बताया दिवाली इस फेस्टिवल अफ लाइट तो दिया तो बहुत इंपॉटन चीज़ है अभी मार्केट में बहुत माटेरियल के दियाज अवेलेबल है जिसमें कि आपको दियाज मिलेंगे पत्थर में लकडे में काच में मोम में इस सारे माटेरियल में आपको मार्केट में द इसके बज़े से ओधिया लगने के बाद आपको उसको अगर आप जमीन पर रखते हैं तो उसका रिफलेक्शन आ जाए तो कोई ऐसे भी दिया मार्केट में अवेलेबल है कि आप दिवार के साथ रखेंगे तो उसके जो रिफलेक्शन है उसमें उसमें जो कट्वक की डिजा आप उसका यूज दिवाली में जरूर कर सकते हैं आज मैंने आपके साथ चोटी सी चीजे शेयर किये वैसे देखा जाए तो बहुत ही चोटी सी चीज है लेकिन इतना ध्यान रखें अगर आप यह चीज ध्यान नहीं रखते हैं तो आप आपके घर के बाहर कंदील या दिय या कैसे लगाएंगे जैसे कि हम लोग हमेशा से अगर यह प्रोविजन नहीं है तो एक्स्टेंशन वायर लेके वहाँ पे कंदील लगाते हैं और उसी टाइम मों सब लटकते हुए वायर दिखाई देते हैं अगर पहले सी यह चोटी सी चीज है उसका अगर ध्यान रखें और आपका घर एकदम लाइट से भर जाया तो आज आपनी देखा कि बार-बार में आपसे ही बोल रही हूं कि दीवाली दीवाली तो आपकी लाइफ भी यह ऐसे ही लाइट की तरह चमकती रहे और आज मैंने आपके साथ यह बहुत ही छोटी सी चीज है लेकिन आज मैंने आपके साथ यह जो सिंपल जो टिप शेयर किये वो आपके नए घर बनाने के टाइम हमेशा याद रखे और हमेशा फिर आपके घर के बाहर कंदील और तोरण के लिए इजी लिए आपको एडिजमेंट मिल जाएगा अगर फ्रेंड्स आपको यह मेरी वीडियो अच्छी ल अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजे और साथ ही साथ बेल आइकोन को जरूर क्लिक कीजे ताके आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आ जाए